हलो गाईज पैलकूम डिदेजी मिडेने इस तो गाईज आज हम बात करेंगे रॉबिट ओनी जुनियर के बारे में आप सबी जानते हों कि Marvel Cinematic Universe में रॉबिट ओनी जुनियर सबसे बड़ा अरणिंग का सोर्स है देन अभी हाली में सारे यूटूबर्स सारी वेबसाइट ये कंपेरेजन करने में लगी हुई है कि कौन से एविंजर 4 में दो बड़े केरेक्टर मारे जाएंगे जिसमें कि सबसे पहला नाम आता है Iron Man का और दूसरा नाम आता है Captain America का और देन बाकी केरेक्टरों के नाम लें जिसमें कि Black Widow, Hawkeye, Thor, Hull और सबसे इंपोर्डेंट केरेक्टर वीजन जो कि अलेडी पहले मारा जाए चुका है पर आदे से ज़ाद जिदेने भी करेक्टर मरे हैं वो सब रिटर हो चुके हैं बट अब हाली में मेरे पास जो अपडेट आया है Robert Downey Jr. से रिलेटिव Marvel Cinematic Universe में Kevenger 4 का एक ऐसा इवेंट होगा जिसमें Robert Downey Jr. यानि ये के Iron Man अपनी जान गवा देंगे वो वलीदान सबसे बड़ा वलीदान होगा जैसे कि एक्जम्पल में आपको लूँ अपतार मूवी जब उसके डिरेटर अपतार मूवी को बना रहे थे तो नोंने कुछ ऐसा सूचे कि इस मूवी को ऐसा बनाया जाए कि इतियास में लोग इसे याद रखें यानि कि एक Cinematic Universe में एक ऐसी हिस्ट्री बने जिसमें कि इस मूवी को याद रखा जाए और फाइनली आप जानते हो कि अपतार सबसे बड़ी मूवी है कमाई के मामले में बट उसमें कोई एक ऐसा मूमेंट नहीं है तो शायद मेरे एसाब से Marvel Cinematic Universe ऐसा चाहता हो कि हम एक ऐसे करेक्टर को मारें और इसकी एक ऐसी emotional story बनाए एविंज होर में कि लोग को इसे याद रखें कमाई के मामले में तो ये अपनी पूरी मूवी की रुकॉर्ट तो तो तोड़ेगी बट ये शायद और भी मूवी को रुकॉर्ट तोड़ दे जैसे कि स्टार वार्स या अफ्तार को भी रुकॉर्ट तोड़ी देगी आपको पता है भावली की तरह होने वाला है ये दो यार उनने इसमें एक तहल का मचाने वाली है और देन इसमें काफी सारे केरेक्टर भी होने साथ और देन काफी रुकॉर्ट तोड़ेगी तो उसके बाद रॉबिट ऑनी जुनियर का ये मरने का सीन शायद एक इतियास बना दे और फैंस के लिए सबसे ज़्यादा इमोशनल हो सकता है तो रॉबिट ऑनी जुनियर के 91 फैंस हैं अगर इनके मनने के बाद मुझे नहीं लगता के साथ Marvel Cinematic Universe की कोई मूवी इतना अर्म कर पाएगी बट आपके लिए एक खुश कबरी है जो कि आपको मैंने श्यूटियो में बताऊँगा तो गाईस आचली बस इतना ही अगर आपको ये वीडिए पसंद आदो दूश के भाई साथ बट दो